पश्चिम बंगाल में इंडिया गठबंधन को तगड़ा झटका, ममता बनर्जी ने किया Akele chunao लड़ने का ऐलान। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारी इस खास पेशकश में और आप देख रहे हैं Blue Express News. दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल में इंडिया गठबंधन को तगड़ा झटका लगा है। तृणमूल कांग्रेस चीफ और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने साफ कर दिया है कि उनकी पार्टी सूबे में अकेले चुनाव लड़ेगी। ये बड़ा ऐलान करते हुए बुधवार चौबीस जनवरी को उन्होंने कांग्रेस और लेफ्ट पर जमकर भड़ास निकाली। ममता बनर्जी ने दावा किया है कि उनके सभी प्रस्तावों को ठुकराया गया, इसलिए उन्होंने अकेले लड़ने का निर्णय लिया है। दीदी के मुताबिक टी एम सी बंगाल में किसी से तालमेल नहीं करेगी। उनके दल को बंगाल में कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा की भी कोई जानकारी नहीं दी गई, न ही कांग्रेस ने इस बारे में उन लोगों से कोई चर्चा की है। वहीं पूरे मामले को लेकर बी जे पी ने भी इंडिया गठबंधन पर निशाना साधा है। बुधवार को पश्चिम बंगाल में इंडिया गठबंधन की स्थिति साफ करते हुए पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के साथ मेरी कोई चर्चा नहीं हुई। मैंने हमेशा कहा है कि बंगाल में हम अकेले लड़ेंगे। मुझे इस बात की चिंता नहीं है कि देश में क्या किया जाएगा, लेकिन हम एक धर्मनिरपेक्ष पार्टी हैं और बंगाल में हैं। हम अकेले ही भाजपा को हरा देंगे। हालांकि अपने बयान में उन्होंने इंडिया गठबंधन का भी जिक्र किया और उन्होंने कहा कि मैं अब भी इंडिया गठबंधन का हिस्सा हूं। वहीं ममता बनर्जी के बयान के बाद कांग्रेस इस डैमेज को कंट्रोल करने में जुट गई है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान असम के उत्तरी सलमारा में कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि ममता बनर्जी की टी एम सी विपक्षी गठबंधन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी के बिना कोई भी इंडिया गठबंधन की कल्पना नहीं कर सकता। इंडिया गठबंधन पश्चिम बंगाल में लोकसभा चुनाव लड़ेगा। बहरहाल पिछले कई दिनों से लगातार इस बात के संकेत मिल रहे थे कि पश्चिम बंगाल में इंडिया गठबंधन के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है और आज ममता बनर्जी के बयान के बाद इन तमाम अटकलों पर विराम लग गया है। स्थिति साफ है, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने के मूड में बिल्कुल नजर नहीं आ रही हैं। ऐसे में इंडिया गठबंधन के लिए पश्चिम बंगाल सहित अन्य राज्यों में भी सीटों का बंटवारा टेढ़ी खीर साबित होने वाला है। हमारी इस पेशकश में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Blue Express News. अगर आपको हमारी ये पेशकश पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।